Purchase machinery last year, machinery कब खरीदी? Last year. And incurred repairing charges 4000 in the current year. यार मुझे इसको ट्रांजैक्शन को पढ़ के मुझे आप लोगों को समझाने की जरूरत नहीं है। हमने मशीनरी खरीदी थी लास्ट ईयर, परचेज कब हुआ था? Last year. मेरे को एक बात बताओ, करंट ईयर में क्या सिस्टम है? करंट ईयर में आपने इस पे रिपेयर किया, तो मुझे बताओ ना, यूज करने के बाद रिपेयर हुआ तो यूज से पहले हो गया, यूज करने के बाद हुआ तो इसका मतलब ये रिपेयर अलग से खर्चा बुक होगा, ये कॉस्ट में नहीं जाएगा। तो मैंने कहा अब ध्यान से देखो, एंट्री मारेंगे, डेट तो नहीं पता बट यहाँ ईयर जरूर लिख देते हैं। लास्ट ईयर एंट्री क्या मारोगे? जब मशीन खरीदी थी, मशीन ही है ना, लिखो यहाँ पे asset का नाम क्या है? asset का नाम मशीन। मशीन क्यों डेबिट हो रहा है? मशीन एक asset है और asset आएगा तो क्या होगा? डेबिट। क्या लिखोगे मेरे प्यारे बच्चों? टेन थाउजेंड लिखोगे यहाँ पे। क्या लिखोगे मेरे प्यारे बच्चों? टेन थाउजेंड। यहाँ क्या लिखोगे? To machine account debit to cash ten thousand. छोटी मशीन खरीदी, सस्ती मशीन खरीदी। चलो आओ करंट ईयर। देखो नरेशन के लिए जगह छोड़ रहा हूँ, नरेशन तुम्हें लिखनी है यार, समरी टाइप एंट्री का बस छोटा सा एक लाइन जितना, मतलब इतना सा जो एरिया में आ जाए, ठीक है, ऐसा लंबा चौड़ा मत लिख देना पूरी कहानी। उसके बाद आपने रिपेयरिंग खर्चा किया तो अब आप क्या लिखोगे? Repair expenses, repair expenses account debit to cash. Amount बोलो ना यार, कितना है अमाउंट? Four thousand, four thousand. Story clear है? नरेशन के लिए जगह छोड़ दी। तो गाइज यार ये बिल्कुल इजी इजी वाला पार्ट था, फटाफट ये कॉपी करो ट्वेंटी फर्स्ट, फिर ट्वेंटी सेकेंड कॉपी करो, फिर उसके आगे चलते हैं। पहले तीनों ट्रांजैक्शन को अपन लॉजिकली समझते हैं। ये देखो वन टू और थ्री दिख रहा है, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फाइव, तीनों को अपन समझते हैं और फिर एंट्री मारेंगे, पहले समझना जरूरी है। देखो पेड रेंट सेवेंटी थाउजेंड, मैंने कहा हमने रेंट पे किया और रेंट कितना पे किया? सेवेंटी। मुझे बताओ ना, जो किराया आप देते हो नॉर्मली क्या होगा? हम यही मानेंगे मेरा खर्चा है, तो हमने कहा ठीक है यार, रेंट अकाउंट को डेबिट मारा, to rent account debit to rent account debit to cash.
कितना है? 70,000। तो गाइज ये जो rent account debit to 70,000 है, क्या ये हमारे पास क्लैरिटी है इसके रिगार्डिंग? बिल्कुल क्लैरिटी है जी। जो हमारा खर्चा था, जो हमारा खर्चा था वो हमने लिख दिया, जो हमारा खर्चा था वो हमने लिख दिया। तो खर्चा हमेशा डेबिट होता है, तो एक्सपेंसेस को डेबिट मारा। खर्चे की वजह से मेरा कैश कम हो गया तो उसको मैंने क्या कर दिया मेरे प्यारे बच्चों, क्रेडिट कर दिया। तो यार ये मेरा ना पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। मैं एंट्री मारूंगा मेन उसमें, बट अभी तो मैं कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहा हूँ। मैंने कहा अगला पार्ट क्या कहता है, पेड रेंट 80,000। क्या बोला हमने, रेंट पे किया 80,000 और अभी भी आउटस्टैंडिंग है कितना, 20। अरे यार मैंने 80,000 रुपीज तो दे दिए, 20,000 अभी भी आउटस्टैंडिंग है, तो टोटल मेरा इसका मतलब रेंट का खर्चा इस साल का कितना था, 1 लाख। तो टोटल खर्चा कितना बुक होना चाहिए, 1 लाख। स्टोरी समझ में आ रही है? कनेक्ट करते जाना। एक काम करते हैं, पहले इस दो, इन दो की एंट्रीज मारते हैं ताकि थर्ड वाला ना और अच्छे से समझ में आए और रिवीजन टाइप हो जाए। तो मैं पहले ट्वेंटी थर्ड की एंट्री मारता हूं जो कि बड़ी आसान है यार। ट्वेंटी थर्ड में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। देखो ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड हमें बहुत ही सिंपल सा बोलता है कि भैया रेंट का मैंने खर्चा कर दिया। हमने कहा कोई टेंशन नहीं है यार, रेंट का अगर आपने खर्चा कर दिया कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब सुनना ध्यान से, मैंने कहा यहां आप क्या लिखोगे, मैंने कहा रेंट अकाउंट डेबिट, रेंट आपका एक्सपेंस है तो डेबिट होगा, कितना 70,000, और रेंट देने की वजह से आपका कैश नाम का asset कम हो गया तो उसको क्रेडिट कर दिया 70,000। नरेशन मार दी यहाँ पे। क्लैरिटी है गाइस, 100% क्लैरिटी होनी ही होनी है। अब मैंने कहा ट्वेंटी फोर्थ वाला स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं। मैंने कहा यार मेरा जो एक्सपेंस होगा फॉर द ईयर, मेरा जो एक्सपेंस फॉर द ईयर होगा, जो मेरा ये एक्सपेंस फॉर द ईयर होगा, अक्रूअल कॉन्सेप्ट याद होगा, अक्रूअल बेसिस ऑफ अकाउंटिंग भी करके हम आए हैं। तो मैंने कहा यहाँ पे 80,000 जो मैंने पे किया वो तो आएगा ही आएगा, प्लस 20,000 जो मैंने पे नहीं किया बट करंट ईयर को बिलोंग करता है वो भी आएगा ही आएगा। तो मेरा टोटल कितना हो जाएगा यार एक्सपेंस, 80 प्लस 20 1 लाख। अब रिकॉर्डिंग इसके लिए ना बहुत इंपॉर्टेंट है यार, रिकॉर्डिंग इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब रिकॉर्डिंग में आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। ये जो रिकॉर्डिंग है मेरे प्यारे बच्चों, इसमें दिमाग लगाना पड़ेगा। मैंने कहा जो आपने पेमेंट कर दिया ना वो तो बड़ा आसान है। क्या बोला मैंने, जो आपने पेमेंट कर दिया ना गाइस वो तो बड़ा आसान है, बट मैंने कहा जो पेमेंट आपने नहीं किया ना उसके रिगार्डिंग है भैया सवाल। मैंने कहा सवाल क्या है, मैंने कहा सवाल देखो जो पेमेंट कर दिया उसका तो बड़ा आसान है, आप रेंट अकाउंट को डेबिट करोगे और आप टू में क्या करोगे, to cash, rent account debit to cash कितना आएगा 80,000।
ठीक है, यहाँ पे आप क्या करोगे, नरेशन मारोगे। क्या करोगे गाइज, यहाँ पे नरेशन मारोगे। तो यहाँ पे नरेशन आप लिखोगे और लिखोगे एटी थाउजेंड। क्या लिखोगे, एटी थाउजेंड। मैंने कहा यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क लिखो, यहाँ पे आप क्वेश्चन मार्क लिखो, rent account debit to cash. अब मैंने कहा जो अगली वाली एंट्री है उसमें दिमाग लगाना है। मैंने कहा देखो भले ही मैंने वो ट्वेंटी थाउजेंड पे नहीं किया, बट क्या मैं कह सकता हूं वो ट्वेंटी थाउजेंड है तो मेरा एक्सपेंस। अरे मैंने ट्वेंटी थाउजेंड पे नहीं किया बट वो ट्वेंटी थाउजेंड है तो मेरा एक्सपेंस। तो मैंने कहा हमने वो ट्वेंटी थाउजेंड यहां लिख दिया। अब मैंने कहा क्या मैंने ये ट्वेंटी थाउजेंड पे किया है? नहीं। तो गाइस सबसे पहले तो ये लॉजिक क्लियर करो, ये डेबिट क्यों हुआ? एटी थाउजेंड भी मेरा करंट ईयर का एक्सपेंस है, ट्वेंटी थाउजेंड पे नहीं किया वो भी मेरा करंट ईयर का एक्सपेंस है, दोनों के दोनों को इसलिए डेबिट किया। मैंने कहा अब सेकंड एस्पेक्ट, यहां तो कैश क्रेडिट हुआ क्योंकि कैश गया, बट मैंने कहा एक बात बताओ, यहां पे मैंने पेमेंट किया नहीं, तो मैंने कहा भैया जब मैंने पेमेंट ही नहीं किया तो ये ट्वेंटी थाउजेंड क्या मुझे फ्यूचर में पेमेंट करना है? बिल्कुल। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया to outstanding rent, to outstanding rent, और मैंने यहाँ पे कितना डाल दिया, मैंने यहाँ पे डाल दिया ट्वेंटी थाउजेंड। तो मैंने कहा यार यहाँ पे क्लैरिटी है अपनी, बिल्कुल यार यहाँ पे क्लैरिटी है बिल्कुल। मैंने कहा बिल्कुल। तो मैंने कहा rent account debit to outstanding rent अपन ने कर दिया। तो मैंने कहा यार यहाँ पे दिमाग में बिल्कुल सेट हो गया, मैंने आउटस्टैंडिंग रेंट ऊपर वाले में कैश किया क्योंकि मेरा कैश कम हुआ, अगले वाले में मेरे प्यारे बच्चों मेरा कैश कम नहीं हुआ, मैंने पेमेंट किया ही नहीं, मैं पेमेंट कब करूंगा फ्यूचर में। तो याद करो यार अकाउंटिंग क्वेश्चन में भी देख के आए हो ये चीज, जो पेमेंट आप फ्यूचर में करते हो वो आपकी लाइबिलिटी है। तो आउटस्टैंडिंग रेंट क्या बन गई मेरी लाइबिलिटी। एक काम करो ट्वेंटी थर्ड और ट्वेंटी फोर्थ को लिखो ताकि कॉन्सेप्ट दिमाग में रिवाइज हो, फिर हम ट्वेंटी फिफ्थ करेंगे। तो।